अगर है ऐध मैंने यह दो बनाए है और बहुत ही टेश्ट ही है हमारे सबजी को इस हो हो अच्छा स्वाथ देते हैं उनके टेस्ट को इन्हेंस कर देंगे देखते हैं मैंने क्या यह मसाले बनाई हैं चलिए देखते हैं वीडियो में आगे हलो गाइज तो फ्रेंड्स आज मैं बना रहे हूं पुछ मसाले ये किचिन किंग मसाला समझ लीजे और इसमें से थोड़ा से चेंजिज करेंगे तो मैगी मसाला बन जाएगा मैगी मसाला और चाट मसाला बना रहे हूं तो आप देख रहे हूंगे इसमें यह मैंने काफी सारी चीजे ले रखी हैं तो इसमें यह हमारा पुदीना ड्राय सूखा हुआ यह जीरा यह काला जीरा है और यह ब्लैक पर अजवाइन टाट्री या निवू का सथ या टाटर पाउडर जो भी आप बोलें उसे यह अमचूर है यह नटमेक के तीन पीस हैं और काला नमक धनिया लाल मिर्च और यह सफेद नमक और यह काली मिर्च का पाउडर है तो यह सारी चीजे मैंने पहले से ही भून के रखी हैं इनको हलका सा ड्राय रोष्ट की आए मैंने और वह जरूरी है अगर इसमें नमी रही तो यह आपका खराब हो जाएगा तो आप सारी चीजे अलग अलग ड्राय रोष्ट करना सारे एक साथ मिला कर मत करना यह पूदीना मैंने सुखा लिया था उसके बाद भी मैंने से ड्राय रोष्ट किया है जिससे एक थोड़ी बहुत भी नमी होना वह खतम हो जाए तो बस आप इनको हम पीस लेंगे तो दिखाती हूं पीसनी के बाद तो लीजिए गाइस यह चाट मसाला बनके तयार है और यह बहुत टेस्ट है आप इसे बनाएगा जरूर और अगर इसमें कुछ चीज आपके पास नहीं है जैसे पुदीना सुखा हुआ नहीं है वो काफी चीज़े काली जीरी नहीं है तो फिर आप क्या करें पिर मै जीरा ब्लैक साल्ट अमचूर साधा नमग और मिर्ज बस टाट्री नहीं है तो कोई बात नहीं है आप अमचूर डबल कर देंगे तो इसमें जो भी चीज मैंने लिए जितने भी मैंने मसाले लिए उनकी क्वांटिटी में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंग हमें कौन-कौन से मसाले कितने कितने यूज करने है चाट मसाले के लिए तो मैं सारी मसाले के लिए अलग-अलग आपको बता दूंगी यह हमारा चाट मसाला बनके तयार है अब हम बनाते हैं यह मैगी मसाला तो इसमें भी मैंने बहुत सारी चीजे लिए जैसे यह चना दा साबुत धनिया सौंप जीरा पॉपी सीट जिसे हम खस-खस बोलते हैं वे लीफ और इसमें यह हम डालेंगे यह प्याज का पाउडर है यह लैसुन है सूखा हुआ यह अद्रक का यानि जिंजर पाउडर है यह अमचूर है और हिंग डालेंगे और काला नमक डालेंगे और इ चार्च या कॉन फ्लोर जो बोलते हैं अरा रोट और कॉन फ्लोर बैसे दोनों अलग-अलग होते हैं तो आपको जो हो वह आप डालिए तो इन सब की भी क्वांटिटी हम आपको डिस्कुस्टन बॉक्स में जरूर लिख देंगे जिससे आपको पता चले कि आपको कितनी च मैगी मसाला या मैजिक मसाला आप जो भी बोलें वह भी बनके तयार है इसमें मैंने कश्मीरी लाल मिर्चे टेबल स्पून डाल ली ती तो उसकी जगह मैंने जो मैंने चुकंदर का पाउडर बनायता है वीटूट पाउडर वह डाला है रैड कलर के लिए तो आप कस्मीरी आपको कोई परिशानी नहीं हो तो अब क्या करना कुछ नहीं है वही जो हमेशा आप करते हैं अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट तो बनता ही है और सब्सक्राइब भी करी दीजिए कोई बात नहीं अपना ही चैनल है मिलते हैं और इन पाउडर को आप घर पर जरू बनाएगा अगर आप बनाएगे तो मुझे खुशी मिलेगी और यह जो मैगी मसाला है यह किचेन किंग मसाला इसमें अगर आपके पास प्याज और लेसून का पाउडर नहीं हो तो कोई बात नहीं आप उसके बगैर भी इसे सकते हैं यह बढ़िया टेस्ट आएगा तो आप बनाएएक जरूर और मुझे बताइएगा कि आपने बनाया या नहीं कमेंट करके जरूर बताइएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो मैं और आपको मैं अगले वीडियो मैं क्या बनाऊंगी यह मैं सोचती हूँ कि किस आपको बना के दिखाऊंगी और एक और मसाला ऐसे ही गन पाउडर एक गन पाउडर मसाला आता है वो भी मैं आपको बना के दिखाऊंगी तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में मसालों के साहथ टब तक के लिए बावाइ